तो इस वीडियो में हम लोग आज बात करने वाले हैं उन सारे फाइनेंशियल डिटेल्स की जिसकी जरूरत सबको होती है। मोस्ट ऑफ द पीपल, अगर आपके पास बहुत पैसे हैं, आप बिल्कुल टेंशन फ्री होके घर बैठ के आराम से पाँच छः महीने फॉरेन टूर कर सकते हैं, बाकी रिमेनिंग टाइम में भी इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि आपने इतना एक्टिवली पहले काम किया है या आपके पेरेंट ने या कैसे भी करके कि आपके पास पैसिव इनकम जनरेट हो गया है, तब तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, अदरवाइज ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो में मैं आज आप लोग को बात करने वाला हूं और बताने वाला हूं आप लोगों से कि कैसे आप प्री फाइनेंशियल फ्रीडम लेना चाहिए आइडियली, और उसके तरफ जो स्टेप्स होते हैं वो कैसे बढ़ाएं, क्योंकि बहुत जल्दी फाइनेंशियल फ्रीडम आने वाला नहीं है। ये सब सिर्फ MYTH है कि आप एक दिन के अंदर, एक साल के अंदर, दो साल के अंदर रेस्ट ऑफ द लाइफ के लिए आप फाइनेंशियल प्लान कर पाएं। अगर ऐसा होता तो हर लोग करके बैठ गए होते, कोई काम ही नहीं करता। एक्चुअली ऐसा उनके साथ हो सकता है जिनके पास Investment बहुत ज़्यादा है, ऐसे लोग कर सकते हैं। और अगर Investment बहुत ज़्यादा है तो वैसे भी उनको टेंशन नहीं है। यानी देखा जाए तो सबको अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करनी होती है, सबको अपने प्लानिंग को स्मार्टली करनी होती है अगर वो कर सकते हैं तो, और सबको कुछ ऐसा प्लान करना होता है जो अगले 10 साल, 20 साल, 30 साल को टारगेट में रख के करें, क्योंकि अगर आप कुछ टारगेट में रख के नहीं करते हो ना तो आउटपुट उतना अच्छा नहीं आता जितना आप मेहनत कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा कि कई लोग कम मेहनत से ही बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा आउटपुट ले लेते हैं, और कई लोग लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, और उनको कई बार अफसोस भी होता है कि यार मैं तो इतना काम करता हूँ और बगल वाला या मेरा दोस्त या मेरा वो जानने वाला वो बहुत कम मेहनत से उसके पास बहुत पैसे हैं। जब आप अपनी फील्ड में उतरते हो तो आपको लगता है कि यार मेरा फील्ड यानी फील्ड ऑफ वर्क या प्रोफेशन, मेरा वर्क बहुत अच्छा है, इसमें बहुत अच्छा आउटपुट है। कुछ जल्द, कुछ दिनों के बाद, कुछ सालों के बाद आपको रियलाइज होने लगता है नहीं यार मेरा फील्ड उतना रिवार्डिंग नहीं है, रमेश या दिनेश या कोई भी नाम, उनका फील्ड ज़्यादा रिवार्डिंग है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शायद हम अपनी प्लानिंग, अपनी Finance को बहुत अच्छे से परसू नहीं कर पाते। इसमें दो रीजन होती है, एक तो प्रोफेशनल रीजन होता है, एक हमारा personal और फाइनेंशियल रीजन होता है, जो हमारा मैनेजमेंट, जिसे हम मैनेजमेंट कहते हैं। प्रोफेशनल रीजन हो सकता है कि आपका फील्ड उतना रिवार्डिंग ना हो, बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो, बहुत ज़्यादा लोग उसमें अवेलेबल हों, या वो थैंकलेस जॉब हो। कई बार ऐसे जॉब्स होते हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा इस वीडियो में, कई जॉब थैंकलेस होते हैं, तो कई आपको लग सकता है कि यार ये थैंकलेस काम हो गया, इसमें उतना रिवार्ड नहीं रहा, आपको मजा नहीं आ रहा अंदर से, आप काम पे तो जाते हो, पैसे भी कमा रहे हो, but you don't feel you know excited, आपको कुछ बहुत ज़्यादा चैलेंज नहीं मिलते। तो मेरा मानना है कि इन दोनों फैक्टर पे हम लोग चलो बात करते हैं। मेरा नाम धनंजय है, ये चैनल आप देख रहे हैं PhysiFin है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मैं डिस्कस करता हूँ। पहली बात आ जाते हैं प्रोफेशनल फ्रंट पे।
कभी भी अगर आपको लगता है कि आपका जो प्रोफेशनल फ्रंट है, जहाँ पे आप काम करने जाते हो, जो नौकरी करते हो, जो प्रोफेशन है आपका, और वो रिवार्डिंग नहीं है और आप आगे तक आ चुके हो, आपको लग रहा है कि आप उस प्रोफेशन में थोड़ा सा आगे बढ़ चुके हो एंड बैक करना इट इज़ जस्ट इम्पॉसिबल, तो बिल्कुल ठीक है, ऐसा कई लोगों के साथ होता है। आप इमीडिएट उस प्रोफेशन से बैक ना करो, बट पैरेलली दो साल तीन साल का एक होराइजन डेवलप करो, एक टाइम फ्रेम डेवलप करो, जिससे आप प्यार से और बहुत स्मूथली उस फील्ड से बाहर आ जाओ, जिससे आपको कोई फाइनेंशियल बर्डन भी ना हो। ऐसा एकदम पॉसिबल है। मैं कुछ दिन बाद एक, एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, लेकिन अभी फिलहाल मैं एक जनरल सा, एक थ्योरेटिकल सा एक्सपीरियंस शेयर करता हूं, जो सही भी है, ऐसा मत सोचिएगा थ्योरेटिकल है तो प्रैक्टिकल नहीं होगा। तो थ्योरेटिकल एक्सपेरिमेंट ऐसा है कि मान लीजिए आप कोई एक नौकरी में है, मे बी you know कई लोग सरकारी नौकरी को भी ले सकते हैं और कई लोग प्राइवेट नौकरी को भी ले सकते हैं। प्राइवेट नौकरी में एक फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूं, आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आप देख रहे हो कि ग्रोथ बड़ा स्टीडी सा है, दो परसेंट, चार परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट का ग्रोथ है। और आपने कैलकुलेट किया अगर अभी आपकी सैलरी फोर्टी थाउजेंड है तो दस साल बाद भी आपका जो सीनियर काम कर रहा है आपकी कंपनी में वो भी सत्तर अस्सी पे है, एक लाख पे। तो आप सोच रहे होगे कि यार मैं दस साल आगे काम करके भी अब मेरी सैलरी अगर दो लाख हो जाती है तो काफ़ी हद तक तो इन्फ्लेशन में ही चला जाएगा और मेरी जो प्रेजेंट इनकम होगी, मतलब एक जो सिचुएशन होगी, फाइनेंशियल सिचुएशन होगी, और मोर और लेस ऐसे ही होगी, ऐसे थोड़ा बेटर हो जाएगा। आपकी स्पाउस भी अगर काम करती हैं तो थोड़ा और ऐड हो जाएगा, अदरवाइज और मुश्किल होगा। तो ऐसे सिचुएशन में आपको इमीडिएटली एक सेकेंड रूट प्लान करना चाहिए। एक सेकेंड रूट आपको हेल्प करेगा आगे जाके आपके वेल्थ क्रिएशन में और आपको फाइनेंशियल फ्रीडम देने में। सेकेंड रूट क्या होगा? सेकेंड रूट होगा कुछ भी, आप अपने आप को इसके, अपने स्किल को अपग्रेड करो, ऑनलाइन आप सर्च करो, ऑनलाइन ऑप्शन देखो, क्योंकि ये आपको ही करना है। मैं ऐसे बहुत सारे वीडियोस बनाता हूँ जिसमें बताता हूँ कौन-कौन से आप स्किल अप्लाई करके आप आगे बढ़ सकते हो। तो मेरा अपना मानना है कि आप अपनी स्किल को इम्प्रूव करो। स्किल को इम्प्रूव करने का मतलब हुआ कुछ भी, मे बी आप सॉफ्टवेयर में स्विच कर सकते हो which is very demanding, maybe आप एआई के बे-, अ, बेसिस पे कुछ और कर सकते हो, मे बी आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, बट कुछ भी और करो। कुछ नहीं है तो छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हो। कुछ भी नहीं है तो टिफिन सर्विस स्टार्ट कर सकते हो घर पे ही। और कुछ नहीं है तो ट्यूशन पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हो। क्योंकि अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ, ऐसा सबके साथ कुछ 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 और डिफरेंट हो सकता है। तो आप अगर ये चीज़ शुरुआत कर देते हो तो आप देखोगे छोटे से टाइम के इन्वेस्टमेंट से आप एक नई फील्ड की तरफ जाने लगते हो और आप मेंटली और फाइनेंशियली थोड़ी सिक्योरिटी की तरफ बढ़ते हो। तो एक तो ये रीजन हो गया कि आप प्रोफेशनली कैसे स्विच करते हो। दूसरा मैं डिस्कशन करने वाला हूं इस इस वीडियो में कि आप कैसे अपने फाइनेंशियल्स को आगे बढ़ा सकते हो। फाइनेंशियल्स को आगे बढ़ाने के लिए आपको फाइनेंशियल प्लानिंग बहुत अच्छी करनी होती है। कभी भी कोई भी ओवरनाइट करोड़पति या लखपति नहीं बनता है, ये कहने की बात है। या हो सकता है कि अगर मैं पचास पचास हजार का एस I P डाल दूं एक साल में मैं छः लाख जमा करूँ तो दस साल में मेरे पास मैंने साठ लाख अपने जेब से डाला एंड मे बी मुझे दो करोड़, तीन करोड़ का एक Finance मिल गया, बट इन्फ्लेशन भी होगा, बट वो दो तीन करोड़ भी इतना ज़्यादा नहीं होगा कि आपको बोले कि यार अब मैं आ गया हूँ आपके बैंक अकाउंट में और आप रिटायर हो जाओ। तो दोनों काम आपको करना पड़ता है। एक तो Investment Strategy ऐसी करनी होती है जहां से आपका पैसा अच्छे रेट से ग्रो करे, और आइडियल ग्रोइंग रेट है पैसे का दस परसेंट, बारह परसेंट, बहुत अच्छा हो गया तो पंद्रह परसेंट, और आप अगर बहुत ज़्यादा टैलेंटेड इन्वेस्टर हैं तो बीस परसेंट अचीव कर लिया, जो शायद मुश्किल है। अब ओवरनाइट कभी भी कोई अगर आपको बोले कि यार हम बीस परसेंट, तीस परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं, दो साल में पैसे डबल, तो प्लीज़, या कोई प्रॉपर्टी कंसल्टेंट आपसे मिल जाए कि यार पैसे लगाओ प्रोजेक्ट में हम आपको इतना दे देंगे, तो प्लीज़ बी कॉशियस। और ऐसे केसेस में थोड़ा धोखा ही मिलता है और हो सकता है आपकी हार्ड अर्न मनी वहाँ पे बर्न कर जाए। तो आप अपने पैसे को ग्रेजुअली ग्रो कराइए, मल्टीपल तरीके से ग्रो कराइए। मल्टीपल तरीका हो सकता है ट्वेंटी परसेंट आपने डाल दिया Share मार्केट में, ट्वेंटी परसेंट डाल दिया आपने mutualfund में, ट्वेंटी परसेंट एफ डी में, थोड़ा gold में आजकल ऑनलाइन gold मिलता है, आजकल सॉफ्ट कॉपी में डिजिटल gold मिलता है, ऐसी चीज़ें ज़्यादा सही हैं, उसमें मेकिंग चार्जेस वगैरह की दिक्कत नहीं आती। हाँ, जीएसटी ज़रूर लगता है, एक थोड़ी दिक्कत है। उसके बाद आप ईटीएफ में इक्विटी ट्रेडेड फंड एक है, बढ़िया है, ये भी mutualfund की तरह काम कर सकता है, उसमें लगा सकते हो। यहाँ से पैसे आपका ग्रो करने लगेंगे। बट याद रखिएगा, यहाँ पे आपको अपना Investment बढ़ाते रहना होगा एक समय के साथ, अदरवाइज ग्रोथ तो होगा, फाइनेंशियली आप ज़्यादा बेटर होंगे, लेकिन इंडिपेंडेंट नहीं होंगे। इंडिपेंडेंट करने के लिए दोनों फैक्टर आपको साथ-साथ चलाना होगा। दोनों फैक्टर कौन-कौन से हैं? एक तो फैक्टर है आपका, आपके आपका जो प्रोफेशनल फ्रंट है, वहां से आप ज़्यादा आगे बढ़िए, वहां से अर्निंग बढ़ाइए। दूसरा फ्रंट है आपका कि आप अपने Investment Strategy को बेटर करिए। छोटा सा एक और फंड हो सकता, <laughs> तरीका हो सकता है, वो है कि अपने खर्चे कम करिए, which is really you know very difficult to you know maintain कि आप अपने खर्चे कम कर सको, वो बहुत मुश्किल होता है। लेकिन इतना जो मैंने आप लोग को बताया, इससे आपको फ़र्क दिखेगा एंड I am sure आपको इससे इस, इससे आइडिया भी लगेगा। अगर इस तरह से बहुत सारे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह से बहुत सारे प्रैक्टिकल बातें मैं लेके आऊँगा आप लोगों को आगे भी। Thank you very much. Dhananjay Mishra signing off.